हालो फ्रेंड्स वेलकम बैक इन और यूटूब चैनल एक्जाम इंफॉर्मर नीतियस आज की एस वीडियो में हमें लोग बात करेंगे एससी एंटी दौरतेश की प्रपेशन केसे करना है लास्ट दो मन्थ बचे हुए आप सभी लोगों के पास और इन दो मन्थ में आप लो सुचकर और यह भी सुच रहे कि अगर कटफ जादा जाएगा इस पोस्ट को बहुत कम है वेकेंसी बहुत कम आईए तो मैं उन सभी उच्छों को बता दू आप लोग फोम अपलाए जरूर कर रहे हैं जिसे कि आप सभी लोग का experience बढ़ेगा और जो है कि आप लोग का experience पर आगर आप लोग इसको 60 days continue daily 5-6 घमटा भी करते हैं इसको लगातार तो जी है कि आप लोग बहुत अच्छा score कर पाएंगे ठीक है सबसे पहले में आप सभी लोग इस वीडियों में बता हमका planning कैसी क्या करना है exam scheme क्या रहेगा syllabus क्या रहेगा book marks कितने लाने रहेंगे mock test वगरा कब से देना है कितना देना है selection process कर रहेगा तो ठीक है अब हम लोग बात करें थी कि आप लोग का exam होता है selection process होता क्या है तो मैं आप सभी लोग को बता दो आप लोग का exam होता है computer based exam होता है फिर उसके बाद जो है कि physical efficiency test होता है जो कि हवलदार की post के लिए और फिर उ question होते हैं ठीक है दो season में होता है आप सभी लोग का एक होता है season 1 और दूसरा होता है season 2 ठीक है जो होता है आप सभी लोग का qualifying in nature का होता है ठीक है और मैं आप सभी लोग को बता दू season 1 में total 40 number of question रहते हैं और 20 question start number करेता है यानि कि 40 question जो रहते हैं 120 number का आप लोग का पूरा paper पर होता है season 1 का जो की बिल्कुल qualifying in nature का होता है वो total 45 minutes का होता है जिसमें आता है reasoning और maths ठीक है इसमें आप लोग को बिल्कुल भी focus नहीं करना ज्यादा ठीक है अब हो लोग बात करते है season 2 यहने कि जिसमें आप लोग का merit बनता है इसमें total 50 number of portion रहते हैं total 150 marks का यह पूरा portion होता और इसी पर merit बनता है इसमें 40 minutes ही मिलता है और आप लोग को अभी से इसी पर focus करना है ठीक है अब हम लोग आगे बात कर लेते हैं कि आप लोग को जो है कि जो आप लोग का season 1 था जिसका फर्स्ट टोपिक आता है numerical aptitude कि जो important topic है किस topic का आप लोग को करना है aptitude वाले section में और किस topic से question आते हैं तो मैं आप सभी लोग बता दू यह जो season 1 होता है qualifying nature होता है यानि कि 10 से 12 question आप सभी लोग को सही करना रहता है तो आप लोग जो है कि reasoning में 10 से 12 question सही करोगे यह portion ऐसे ही खतम हो जाएगा और reasoning और maths के बहुत easy question आते हैं ठीक है तो आप लोग देख सकते है basic जो topics हैं जिससे कि number system से 1-2 question आता है average से 2-3 question आता है profit and loss आप लोग को कर दाना profit and loss से 2-3 question आता है ठीक है profit and loss से 2-3 question आता है और फिर मैं आप लोग को बता दूँ decimal and fraction से 1-2 question आता है और फिर उसके बाद fundamental arithmetic operation से भी question आता है और ratio proportion से 2-3 question रहता है ठीक है अब देख लेते हैं हम लोग वेटेज profit loss से में आप सभी लोग को बता दूँ 4-6 question रहता है वेटेज का जिसमें profit loss, dishonest person पर आता है success you पर question आते है इसके अंदर ठीक है mark price, selling price पर question आता ह इससे ठीक है अब बात कर लेते हैं DI के 2 question रहते हैं इस बार के अधिकतर exam में 1-2 question रहे हैं और speed, time and distance या जो तीन topic है अगर आप अच्छे दिस कर लेते हैं तो 4-5 question बना लेंगो और इतने ही question सही करना है क्योंकि यह जो portion है qualifying in nature का रहता है अब बात कर लेते हैं रिजनी की तो रिजनी की में आप सभी लोग बढ़ादो भूत easy paper आता है आप लोग अगर अगर syllabus थोड़ा भूत दी पढ़ाओ तो आप लोग 10-12% easily cover कर लेंगो क्योंकि paper cutting और paper folding से 1-2 question आता है और फिर blood relationship से 1-2 question आता ठीक है जो मेरे important topic रखे आप ल similarities and dissimilarities, problem solving, visual memory और फिर space visualization, analysis, judgment, edge relation, a non-verbal, arithmetic series, figure classification से question आता है अगर आप सभी लोगों को reasoning के में अगर अच्छा श्कूर करना है तो आप लोग ग्राफ इसको देख सकते हैं direction based question आता है blood relationship से question आता है ठीक है और फिर coding से 2-3 question आता है, series से 1-2 question आता है ठीक है अगर यह चार्ट अगर आप लोग यह चार topic भी अगर cover कर लेते हैं तो आप लोग का reasoning में अच्छा score हो जाएगा और ज्यादा score करना भी नहीं है क्योंकि यह qualifying nature का है तो मैं आप सभी लोग को पता दो जो है कि 10-12 question अगर आप बना लेते हैं तो जो है कि आप लोग qualify कर जाएंगे ठीक है अब बात करने थे कि आप लोग को जो focus करना जो main topic है जिस पर ध्यान देना है हमें वो यह है तो मैं आप सभी लोग बता दो जो English रहता है अगर आप लोग English के सबसे ज़्यादा आप लोग को focus करना वो है grammar grammar में जो है कि आप लोग को verb और टेंस पर ज़्यादा focus करना उसके बाद vocabulary section vocabulary section से 8-9 question आप लोग के पकड़ा जाएंगे synonym एंटरियूम के 4-5 question रहते हैं sentence practice और फिर उसके बाद paragraph ठीक है अब बात कर लेते कि weightage क्या रहता है question कहां से यादा है तो मैं आप सभी लोग को पता दू close test sentence jumble और spelling से total 6 question रहते हैं यह मैंने previous जो अभी exam हुआ है आप लोग छे से 7 question रहता है ठीक है fill in the blank से जो है कि 2 question रहता है जिसे कि phasal से अता है question conjunction से प्रिपोजिशन से आता है और फिर जंबर वर्ट से question रहते हैं इसके अंदर अब बात कर लेते हैं इंग्लिस करना के सथा तो मैं आप सभी लोग को पता दू अगर आप लोग के grammar पे tense और जो ह कर लिजे रोज अगर दो से तीन पेपर भी अगर आप लोग सोल्व करते हैं बैसिक सिफ सोल्व करना है और जो आएंगे उसके अंदर साइनमेंट जाएंगे उसको आप लोग ध्यान रखना क्योंकि एससी के question repeat करते हैं ठीक है और अगर आप लोग 60 दिन तक ऐसे ही करते है आने कि टू मन्थ तक ऐसे ही करते हैं तो इंग्लिस में आप लोग बहुत अच्छा स्कोर कर लेंगे एंग्लिस ज्यादा टफ नहीं होता में जो है जिसमें प्रोब्लम होता है वह रहता है जीके जिस ठीक है आप लोग देख सकते हैं मैंने इंग्लिस का ग्राफ भी बना क जितना आप लोग सिलिवस पढ़िएगा उसे सिर्फ 5-6 कोशन आएगा में जो फंडा रहता है में जो कंसेप्ट रहता है वो रहता है किसका मैं आप सभी लोग बता जाता हम वो रहता है इस्टेटिक का ठीक है वो रहता है इस्टेटिक और फिर करेंट का ठीक है इस बार क सब्सक्राइब ईसका वेटेज तो 5-6 कोश्चन आते हैं इंडियन पॉलिटी से 2-3 कोश्चन आता है Constitution से और फिर इस्टेटिक जी के से 5-6 कोश्चन आता है History के 3-4 कोश्चन आते है टोटल 25 कोश्चन आते हैं आप सभी लोग को बात कके लेता इसको ठीक करना के से दो महिने मैं इसको लोग उसके करना है पूरे चीज स्टेकर हुए आप लोग बश्यूंटी को और शक्राप में न सब स्वक लेने से कि GKGS जो है की और English इसके कोशन रिपीट करते हैं किस portion से आ रहा है आप लोग कोशन उसको आप लोग को मैंड में रखना क्योंकि वो कोशन उससे रिपीट करता है ठीक है और फिर मैं आप बता दू करेंट करेंट आप लोग को बेसिकल ही पढ़ते रहे ना करेंट अप लोग कॉशन आप लोग कोशे को से टकना जाएंगे और बेसिकली आप लोग को सिलयोबस कमईलों लुपिक बता दू है पर साहिद करते हैं उसको आप लोग को रहता है या फिर प्रिवेस को स्क्राइब कर दो सकते हैं या फिर ब्लेक बुक अच्छे से अच्छे कर सकते हैं मैं इस वीडियो में आप सबी लोग को डीटेल में analysis करवा दिया है और मैंने आप सभी लोग बदाए कि आप लोग को preparation करना कैसे और अगर आप लोग ये दो महीने तक लगातार इसको continuity के साथ रखते हैं चार से पांच घंटा अब डिल देते हैं तो मैं आप सभी लोग बदादू आप लोग बहुत अच्छा score कर पाएंगे आपके अपने SSE MTS के exam में और चारा दिन नहीं बचा आप सभी लोग का सेक्टेंबर में आप सभी लोग का exam है और मैं आप सभी लोग बदा दो daily एक mock test सुबह दे और उसको analysis करें और उसके बाद एक mock test साम में दे जिसको analysis करें मौक टेश्ट देना बड़ी बात नहीं है, उसको एनालिसिस करना, और एनालिसिस करने के बाद, जिस टोपिक से आ रहा है, जो टोपिक नहीं बना है, उसको पढ़ना भूत बड़ी बात होती है, अगर आप लोग इतना दो मुने तक करते हैं, तो surely मैं कहता हूँ, आप लोग का सिलेक्शन पक्का है, आप लोग वेकेंसी ना देखें, जितने ही वेकेंसी आप लोग यह सोचेगी, आपका एक पोस्ट उसमें आपका है, फ्रेंड्स ऐसे हैं, इन्फोर्मेटिव वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्स्क्राइब को लिजिए, मिलते हैं नेक्स्ट अ